सबसे पहले बात करते हैं मौसम की, जिसने राजधानी दिल्ली के साथ लगे Noida में काफी परेशानी खड़ी कर दी है। राजधानी दिल्ली में सुबह से ही भारी बारिश हो रही है, पूरे Delhi-NCR में बारिश हो रही है और मूसलाधार बारिश की वजह से लोगों का जीना मुहाल हो गया है। Noida और Greater Noida के कई इलाकों में पानी भरने से लोगों को काफी परेशानी हो रही है। बारिश के बीच Noida के अधिकारियों ने एहतियातन तौर पर कदम उठाते हुए सभी स्कूलों को आज के लिए बंद कर दिया है, लेकिन alert आज सुबह 6 बजे के बाद आया, जब तक कई छात्र अपने स्कूलों के लिए रवाना हो चुके थे। ऐसी कई तस्वीरें सामने आई हैं जहां स्कूली बच्चे बीच में ही फंसे हुए दिखाई दे रहे हैं। भारी बारिश के बीच बच्चों का घर लौटना भी मुश्किल हो गया था। इस बीच Noida पर बाढ़ का खतरा भी मंडरा रहा है, क्योंकि हिंडन नदी का जल स्तर भी खतरे के निशान के करीब पहुंच रहा है। Greater Noida में एक पार्किंग स्थल पूरी तरह से भर गया है, जिसमें कई गाड़ियां डूब गई हैं। तो अलग-अलग जगह से तस्वीरें हमारे सामने आई हैं जहां पर लोग काफी परेशान होते हुए देखे जा सकते हैं। मेरी सहयोगी ईला ज्यादा जानकारी के लिए मेरे साथ जुड़ चुकी हैं। ईला, तस्वीरें काफी हैरान करने वाली हैं क्योंकि Noida में काफी हाई राइज सोसाइटीज भी हैं और ऐसे में जब ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं तो जाहिर सी बात है कि लोग काफी परेशान हो रहे होते हैं। स्कूली बच्चे भी आज बहुत परेशान हुए जब वे सड़कों पर निकल गए, लेकिन अभी क्या स्थिति है? क्या ये पानी का जल स्तर कम हुआ है? क्योंकि कई जगह से waterlogging की तस्वीरें भी सामने आई थी।
जी मैं बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि Noida और दिल्ली
तो हम मेरी सहयोगी ईला से संपर्क करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको बता दें कि ये बारिश की वजह से ही नेटवर्क में भी काफी दिक्कत आ रही है कई जगह पर और मेरे हमारे तमाम सहयोगी ग्राउंड जीरो पर बने हुए हैं, पूरी अपडेट दे रहे हैं। लेकिन तस्वीरें आप जो देख पा रहे हैं ये आज की Noida की तस्वीरें हैं, जब सुबह बारिश हुई, लोग, कुछ बच्चे स्कूलों के लिए निकल चुके थे। हालांकि प्रशासन की ओर से बारिश शुरू होने के बाद सुबह alert आया था और ऐसे में ही आपको बता दें कि ये कुछ तस्वीरें हमारे सामने आई हैं जहां पर लोग फंसे हुए थे।
देखते भाई
और ये जो गाड़ियां हैं जिनके तस्वीरें भी सामने आ रही है, वो कहाँ पे खड़ी थी, कितना पानी अभी वहाँ पे भर चुका है?
वहाँ तो पानी भाई इस समय तो काफ़ी है, करीब आठ से दस फीट की गहराई में पानी इस समय तो चल लिया है।
जी, तो कितना अभी वहाँ पे पानी है कि कौन सी गाड़ियाँ वहाँ पे खड़ी होती थी?
वहाँ पे औलाद की गाड़ियाँ हैं सारी, दस फीट पानी है अभी इस समय पे वहाँ पे। गाड़ियों के पास आप, आप, आप लोग कोई भी नहीं जा सकता है, कोई व्यवस्था नहीं है जाने की।
पैदल जाने की कोई व्यवस्था नहीं इस समय।
तो आ, क्या वहाँ पे उनको पहले से बताया नहीं गया था कि पानी आ जाएगा?
नहीं बताया गया था, बताया गया था और लॉन्च करा था, मतलब पुलिस प्रशासन ने, मतलब शाम को जैसे पानी स्टार्टिंग हुआ यहाँ आना, जब से पुलिस तो बहुत पैरवी पे है, रात दिन लग रही है, और भी कर रही है। और हम लोगों को, खेत वालों को, जो माली थे, सब्जी बो रहे थे, उन लोगों को उन लोगों ने खुद निकाला है, मदद ही हेल्प भी की है, उन्होंने सामान भी भरवाया है पुलिस वालों ने, उन्होंने खूब हेल्प की है।
Delhi-NCR में बुधवार की शुरुआत तेज बरसात के साथ हुई और इस वक्त हम Noida में हैं, Noida के बोटानिकल गार्डन में। और आप देखिए कि किस तरह से सड़क का नजारा है। यहाँ पर लगातार कई घंटों से जाम लगा हुआ है तेज रफ्तार बारिश की वजह से। जगह-जगह सड़कों पर जल भराव देखा जा रहा है, जिसकी वजह से जो अहम सड़कें हैं, जैसा ये सड़क जो सीधे आगे जाती है दिल्ली की तरफ और डीएनडी की तरफ, ये पूरी सड़क जाम है। और ये बताया जा रहा है कि कई किलोमीटर लंबा ये जाम है क्योंकि बारिश हुई है, जगह-जगह पर पानी भर गया है सड़कों पर, डाइवर्जन्स भी हैं और उस वजह से ये इस तरह से जाम लगा हुआ है। सैकड़ों गाड़ियां आप देख सकते हैं इस वक्त फंसी हुई हैं इस जाम में और डीएनडी पर भी इसी तरह का नजारा है। और आज बुधवार का दिन है, लोगों को दफ्तर भी जाना है, अहम काम करने हैं और दिल्ली की तरफ जो भी लोग जा रहे हैं Noida से, उनको इसी तरह का आज जाम का सामना करना पड़ रहा है। और देखिए दूसरी तरफ भी इसी तरह का जाम आपको नजर आएगा, जो Noida की तरफ से जो गाड़ियां आ रही हैं वो भी इसी तरह जाम में फंसी हुई हैं। और बताया जा रहा है कि जो अलग-अलग इलाके हैं Noida के, चाहे वो फिल्म सिटी हो, सेक्टर 18 हो, सेक्टर 16 का आस, के आसपास का इलाका और बहुत सारे ऐसे इलाके जहां गांव हैं, Noida एक्सटेंशन, Greater Noida, वहां पर भी पहले ही हिंडन में पानी बढ़ने की वजह से बाढ़ की जो स्थिति थी वो बनी हुई है। और अब आज तेज रफ्तार बारिश हुई, उसकी वजह से एक बार फिर Noida में जल संकट है, सड़कों पर जाम है, लोगों को काफी मशक्कत करनी पड़ रही है।
और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए मेरी सहयोगी ईला एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। ईला, मौजूदा स्थिति क्या है, क्योंकि कई जगह वाटर लॉगिंग हुई, जल भराव हुआ और सड़कों पर भी जाम लग गया, अभी क्या स्थिति है?